Friends, welcome to my YouTube channel SPMATH classes में व्यूअर्स बात करेंगे आज वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर से लेकर के सभी छात्रों के लिए क्या इन्फॉर्मेशन। आप सभी लोग पूरी सूचना को लास्ट तक देखिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कि वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय से कोई भी इन्फॉर्मेशन हो हमारे चैनल के माध्यम से आपको सटीक और सही जानकारी मिलती रहे। आप यहाँ पे देख सकते हैं वीर बहादुर विश्वविद्यालय के विज्ञापन संख्या सोलह सौ उनतीस परीक्षा 2022 दिनांक तीस तीन दो हज़ार बाईस पर प्रतांक सोलह पैंतालीस दो हज़ार बाईस दिनांक चार चार दो हज़ार बाईस के क्रम में व्यापक छात्र हित में सर्व संबंधित को पुनः सूचित किया जाता है कि वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर से संबद्ध महाविद्यालयों के बीएड, बीपीएड एवं एमएड पाठ्यक्रम के ऐसे छात्र जिनका किसी कारणवश नामांकन अभी तक नहीं हो हो पाया है, वे अपने प्रवेशित महाविद्यालय से संपर्क कर अपना नामांकन करना सुनिश्चित कर उक्त पाठ्यक्रमों में संपन्न हो चुकी हैं। संबंधित छात्रों को महाविद्यालय के अंतिम रूप से निर्देशित किया जाता है कि विलंबित दिनांक सात पाँच दो हज़ार बाईस तक नामांकन कराते हुए कॉलेज लॉगिन से अपडेट एनरोलमेंट नंबर दर्ज करना सुनिश्चित करें। नामांकन न करने एवं नामांकन संख्या दर्ज न करने के कारण परिणाम घोषित होने से अन्य लाभ से वंचित होने की स्थिति में संबंधित छात्र एवं महाविद्यालय पूरी तरह से उत्तरदायी होंगे। तो व्यूअर्स, इसमें बताया जा रहा है कि आप लोग अपना जो है यूनिवर्सिटी से नामांकन संख्या प्राप्त कर लीजिए। जैसे कि इसमें बताया गया है कि यदि आप जो है कि बीएड, बीपीएड या एमएड पाठ्यक्रम में कोर्स कर रहे हैं तो आप अपना सात पाँच दो हज़ार बाईस तक, अर्थात जो है सात मई तक आप जो है अपना इनरोलमेंट नंबर लेकर के और उस पर इनरोलमेंट नंबर अपडेट पे जो है आप जा कर के वहाँ से अपना इनरोलमेंट नंबर अपडेट कर दीजिए। अगर हम बात करें जो है कि इनरोलमेंट नंबर आपको कैसे मिलेगा, तो व्यूअर्स होता क्या है, अगर आप यूनिवर्सिटी बदल करके आए हो, जैसे आप पूर्वांचल से बीएड कर रहे हैं, इसके पहले आपने अवध से जो है कि बीएससी या बीए किया है, तो आपको जो है कि यूनिवर्सिटी चेंज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे नामांकन संख्या लेना होगा। तो नामांकन संख्या लेने के लिए अगर आप कॉलेज के माध्यम से ले लेते हैं तो कॉलेज के माध्यम से ले लीजिए, अन्यथा की स्थिति में आप जो है कि वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर के मेन कैंपस में जा कर के वहाँ पे आप जो है कि एक फार्म लेंगे, दिया जाएगा आपको, और उसके बाद फार्म को फिलअप करके उसके साथ में आपको जो है हाई स्कूल की मार्कशीट लगाना होगा, टेंथ की और ट्वेल्थ की, और उसके बाद आपको बीएससी, बीए या बीकॉम किए हुए हैं, आपको फाइनल ईयर की जो है मार्कशीट लगा करके लगा करके और कॉलेज एडमिट कार्ड, जिस कॉलेज में आप प्रवेश पत्र लिए हैं उस कॉलेज का एडमिट कार्ड या कॉलेज आईडी लगा करके आप वहाँ पे जो है कि लगभग सौ रुपये या दो सौ रुपये फीस होती है जो भी कुछ, वहाँ आप जमा कर देंगे तो आपको लगभग दस या बीस मिनट के बाद बुला करके आपको नामांकन संख्या वहाँ से दे दिया जाता है। यदि आपके कॉलेज वाले ऐसा करने में आना काना करें तो आपसे बहुत ज़्यादा शुल्क नहीं लिया जाता है, बहुत ज़्यादा सौ रुपये या दो सौ रुपये या तीन सौ रुपये के आसपास उसका जो शुल्क होता है आपको रसीद दिया जाता है। आप वहाँ देख करके दस या पंद्रह मिनट के बाद जो है कि आपको नामांकन संख्या दे दिया जाता है और आप अपना नामांकन संख्या वहाँ से लेकर के आप अपना अपडेट कर दीजिए, जिससे कि आपके रिजल्ट में किसी भी तरह का कोई दिक्कत ना आने पाए। अगर चैनल पर भी पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन रहे सही और सटीक जानकारी आपको मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।